उत्तर प्रदेश में मानसून फिर सक्री हो गया है, सुक्रवार से लगातार बारिस और तेज हवाएं चलने से गर्मी से रहत तो मिली है, लेकिन जन जीवन काफी प्रभावित हुआ है। बारिस की वजह से हाथसों में प्रदेश में आठ लोगों की मौत हो गई है। मौसम विभाग ने सनिवार को हुई कई जिलों में भारी बारिस की संभावना देखते हुए ओरेंज अलर्ड जारी किया है। अयोध्या और गोणा में बारुवी तक के सभी स्कूल सनिवार तक बंद कर दिये गए हैं। लखनाव समेत प्रदेश के ज्यादा तर जिलों में दिन भर कभी हलकी तो कभी भारी बारिस होती रही। इस दोरान 20 से 30 किलोमेटर प्रत घंटे की रपतार से हवाएं भी चली। पारा गिरने से लोगों को गर्मी से रहत मिली है। लखनाव मौसम विज्यान केंदर ने पिछले 24 घंटों में 20 मिमी बारिस रिकाट की है। अयोध्या में तेज बारिस से दर्जनों से अधिक महलों में पानी घुस गया है। रामपत समेत इलाकों के कई सड़कों पर इतना पानी भर गया है कि आवा गमन पूरी तरह थप हो गया है। सीयम योगी ने बारिस से प्रभावीद जिलों के अधिकारियों को पूरी तर्परता के साथ रहतकार, संचालित करने के निर्देश दिये है। सियम योगी ने कहा कि अधिकारी छेत्र का भर्मन कर रहत कारी पर नजर रखें और परभावित लोगों को मदद दिल्वाएं। आपदासे हुई जन्हानी से परभावित परिवारों को रहत रासी अभिलंब प्रदान की जाए। कुछ दिन पहरे तक यहाबारिस फसलों के लिए अमरत साबित हो रही थी लेकिन अब किसानों की चिंता बढ़ गई है। उत्रपदेश किसी बिग्यान परशद के बिग्यानिकों के कहना है कि अब धान की फसल पक्कर तयार हो गई है। कई जिनों में अंगेती फसल की तो कटाई भी सुरू हो रही है। ऐसे में यह बारिस नुकसान करेगी। प्रदेश के नो जिनों के 106 गाओं में लोग बार से त्रस्त हैं। मोसम बिग्यानिकों ने सनिवार को कुशी नगर, महराज गंज और आजपास के इलाकों में भारी बारिस का ओरेंज अलर्ड जारी किया है।